Hlw Guys, तो आपके अपने YouTube channel VIP study IQ में एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि हम पिछली क्लास में हुमायूं के बारे में पूरा पढ़ चुके थे और अब हम Akbar के बारे में पढ़ेंगे, जो कि पूरे मुग़ल वंश का सबसे इफ़िशियंट शासक था, यानी कि सबसे योग्य शासक पूरे मुग़ल वंश का। ठीक, तो जैसा हम आपको हमने आपको बताया था कि हुमायूं का चौसा का युद्ध होता है और वो वहाँ से भाग जाता है और अमरकोट में पहुँच जाता है और अमरकोट के जो शासक होते हैं राणा वीरसाल, उनके यहाँ शरण लेता है। ठीक, और वहीं पे 1542 में Akbar का जन्म होता है। तो अब हम Akbar के बारे में पढ़ेंगे, तो बिना देरी किए हुए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब Akbar की बात करें तो जो Akbar का शासन था वो 1556 से 1605 तक था। ठीक है, और Akbar का जो जन्म हुआ था वो 1542 में हुआ था अमरकोट में, जैसा कि हमने आपको बताया था, राणा वीरसाल के यहाँ पे, ठीक है, उनके पैलेस में, क्योंकि हुमायूं जो था युद्ध हारने के बाद उसने अमरकोट में जाके शरण ली थी, तो वहीं पे Akbar का जन्म हुआ था 1542 में। ठीक है, तो जो Akbar था उसकी जो माँ थी, मतलब उसकी जो रियल माँ थी, उनका नाम था हमीदा बानो बेगम, लेकिन उनकी किसी कारणवश मृत्यु हो जाती है। तो Akbar का जो लालन पालन यानी कि पालन पोषण जो करती हैं वो उनकी सौतेली माँ यानी कि स्टेप मदर करती हैं, जिनका नाम होता है महम अंगा। ठीक, महम अंगा जो है वो Akbar का लालन पालन करती हैं। ठीक, और क्या होता है, मतलब जब Akbar मात्र 9 वर्ष का होता है तो 1551 में उसे गजनी का इंचार्ज बना दिया जाता है, मतलब गजनी का सूबेदार। ठीक, और जब वो 13 वर्ष का होता है तो उसे लाहौर का गवर्नर अपॉइंट कर दिया जाता है। तो 1556 में जो है वो हुमायूं की मृत्यु हो जाती है, यानी कि हुमायूं जो है लाइब्रेरी की सीढ़ियों से गिर के मर जाता है। ठीक, तो उसके बाद जो उसका बेटा है यानी कि Akbar, उसका राज्याभिषेक होता है कालानौर में, जो कि पंजाब में है। और जब वो गद्दी पे बैठता है तो वो उसका जो नाम होता है वो होता है बादशाह गाजी जलालुद्दीन मोहम्मद Akbar. ठीक है, और जब वो गद्दी पे बैठता है तो जब उसकी जो उम्र होती है वो महज मतलब मात्र 14 वर्ष का होता है। ठीक है, और जो उसका संरक्षक होता है वो बैरम खां होता है। तो अब आगे बात करते हैं सेकंड बैटल ऑफ पानीपत। तो जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत है वो 1526 में लड़ा गया था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। ठीक है, तो अब सेकंड जो बैटल ऑफ पानीपत है वो हेमू और Akbar के बीच लड़ा गया था। अब हेमू जो था वो प्राइम मिनिस्टर था आदिल शाह का, और सेकंड बैटल ऑफ पानीपत से पहले वो लगातार 22 युद्धों को जीत चुका था। और उसका जो 22वां युद्ध था वो था बैटल ऑफ तुगलकाबाद, जिस युद्ध के बाद उसने विक्रमादित्य की उपाधि ली थी। ठीक, और जो बैटल ऑफ तुगलकाबाद था वो अगेंस्ट था किसके, मुग़ल फोर्स के, जिसका नेतृत्व जो था वो तरदी बेग कर रहा था। और इस बैटल के बाद वो हार जाता है तरदी बेग, तो वो Akbar के पास जाता है कि हेमू से लड़ाई मत करो, उसकी शरण में चले जाओ, मतलब ऐसे ही समझाता है।
तो बैरम खां जो होता है, मतलब Akbar का संरक्षक, वो उसको मार देता है। और फिर बैरम खां के बीच और हेमू के बीच सेकंड बैटल ऑफ पानीपत होता है, जिसमें बैरम खां जो है हेमू को हरा देता है और मार देता है। तो फिर सेकंड बैटल ऑफ पानीपत ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो जो बैरम खां था, वो जो Akbar का संरक्षक था, वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गया था। तो 1560 में जो Akbar जो था वो 18 साल का हो जाता है, तो वो बैरम खां को हटा देता है पोस्ट से। तो बैरम खां जो है चैलेंज कर देता है मुग़ल को। बैट फिर मुग़ल और बैरम खां के बीच बैटल होता है, जिसको बैटल ऑफ तिल तिलवार के नाम से जाना जाता है, जो कि राजस्थान में हुआ था। ये जो बैटल जो हुआ था वो 1561 में हुआ था और इस बैटल में बैरम खां जो है हार जाता है। फिर उसको मक्का भेज दिया जाता है। तब वो मक्का जा रहा होता है तो अहमदाबाद में जो अफगान रूलर होता है पठान मुबारक नुहानी, वो बैरम खां को मार देता है रास्ते में ही, ठीक है। जब बैरम खां मर जाता है तो उसकी जो वाइफ होती है, मतलब उसकी जो पत्नी होती है, उससे Akbar जो है शादी कर लेता है और उसका जो बेटा होता है अब्दुल रहीम, उसको गोद ले लेता है और उसको टाइटल देता है खाने खाना की उपाधि दे देता है। और वो आगे चल के जो अब्दुल रहीम खाने खाना जो है वो बहुत प्रसिद्ध पोइट बनता है हिंदी का। तो अब एक और इम्पोर्टेंट युद्ध की बात करते हैं, तो जिसका नाम है बैटल ऑफ हल्दी घाटी, जो कि 1576 में लड़ा गया था। जो बैटल ऑफ हल्दी घाटी था वो लड़ा गया था मेवाड़ के राजा महाराणा प्रताप और Akbar के बीच, ठीक। और इस बैटल में जो महाराणा प्रताप होते हैं वो हार जाते हैं और जो Akbar की तरफ से जो नेतृत्व किया था मुग़ल सेना का, वो किया था मान सिंह ने, ठीक है। अब थोड़ा Akbar के कार्य के बारे में बात कर लेते हैं। तो Akbar जो होता है, जो तीर्थ यात्रा पर लगने वाला कर होता है उसको हटा देता है और जजिया कर को भी हटा देता है, जो कि गैर मुस्लिमों को देना पड़ता था, ठीक है। और Akbar जो है वो जोधाबाई से शादी कर लेता है, जो कि एक हिंदू महिला होती हैं, और उनको वो अलाउ भी कर देता है कि तुम किसी भी अपनी इच्छा अनुसार किसी भी भगवान की पूजा कर सकती हो, ठीक है। और 1575 में Akbar इबादत खाना की स्थापना करता है, जिसको हम हाउस ऑफ वर्शिप कहते हैं, यानी कि Akbar इसमें पूजा करा करता था। लेकिन Akbar जो होता है वो 1578 में उसको धर्म संसद बना देता है कि यहाँ पे अब कोई भी व्यक्ति पूजा कर सकता है, ठीक है। और Akbar एक नए धर्म की स्थापना करता है जिसका नाम होता है दीन इलाही, जिसकी स्थापना वो 1582 में करता है, ठीक है। तो अब आगे बात करते हैं, तो जो सिख के गुरु होते हैं उनको Akbar जो है 500 एकड़ भूमि देता है सिख गुरु रामदास को, और वहीं पे एक प्राकृतिक तालाब भी होता है और वहीं पे अमृतसर को बसाया गया है, ठीक है। और क्या होता है, Akbar जो होता है मतलब उसके समय में गुजरात में रिवॉल्ट चल रहा होता है उसके ख़िलाफ़, तो Akbar उसको दबाने जाता है और उसको दबा देता है, मतलब उस रिवॉल्ट को ख़त्म कर देता है। इस खुशी में, मतलब इस यादगार में Akbar जब गुजरात से लौटता है तो वो फ़तेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाज़ा का निर्माण कराता है। जैसा कि आप इमेज में देख सकते हो, यह है बुलंद दरवाज़ा जो कि फ़तेहपुर सीकरी में बनवाया था Akbar ने गुजरात विजय की खुशी में।
अब बात करें तो मुग़ल वंश की जो भाषा क्या थी, तो जो मुग़ल वंश की भाषा थी वो फ़ारसी थी। तो अब हम Akbar के नौ रत्न के बारे में बात करेंगे। तो Akbar के जो नौ रत्न थे, एक तो बीरबल, जिनका जो असली नाम था महेश दास था, ठीक है, जो जो कि एक पंडित फैमिली से थे और ये मतलब बहुत ज़्यादा बुद्धिमान थे और ये Akbar के प्रधानमंत्री थे। अब दूसरे की बात करें तो दूसरे थे टोडरमल, तीसरे तानसेन। तानसेन जो थे वो Akbar के संगीतकार थे, ठीक है। अब बात करते हैं मानसिंह की। जो मानसिंह जो थे वो सेनापति थे। जैसा कि हमने आपको भी बताया था कि हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, उसमें जो मुग़ल सेना का जो नेतृत्व किया था वो राजा मानसिंह ने ही किया था। शेख मुबारक शाह, फैज़ी, अबुल फैज़ल, अब्दुल रहीम खाने खाना। जो अब्दुल रहीम जो था वो किसका बेटा था? बैरम खां का। जब बैरम खां की मृत्यु जो हो जाती है तो Akbar क्या करता है, जो बैरम खां की वाइफ से शादी कर लेता है और उसके बेटे को गोद ले लेता है और उसको टाइटल देता है खाने खाना, जो उसने बैरम खां को भी दिया था। और अब्दुल रहीम खाने खाना जो है वो आगे चलकर एक प्रसिद्ध कवि भी बनता है, ठीक है। और जो एक और लास्ट नमा वो थे मोल्ला दो प्याजा। तो ये सारे थे Akbar के नौ रत्न। और 1605 में Akbar की मृत्यु हो जाती है। और Akbar का जो मकबरा है वो है सिकंदरा में, ठीक है। तो जैसा आप देख रहे हो ये Akbar का मकबरा है। तो बस आज के लिए इतना ही। I hope आप सबको समझ में आया होगा। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो, ठीक है। और आप हमारे चैनल से ऐसे ही जुड़े रहिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट ज़रूर किया करो। तो बस आज की क्लास यहीं एंड करते हैं। मिलते हैं एक और अच्छी क्लास के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।